आपने देखा होगा पिछली सरकारें हर एक विवाद को लटकाना चाहती थी जो वो कहते थे कि राम तो कालपनिक हुए हैं कर मैं सुनता था उनके बयानों को अब कहने लगे राम तो सब के हैं यह है जो राम भक्तों के बोली चला के थे का नि bunlar अइस उनको भी राम भक्तों की ताकत का एकासास हो गया है अब यहीं कि राम तो सब हैं जो के थे कार्शेवा करों बहते हैं तो कहते हैं लम चेफार बिरोद करों यहीं को कहते हैं अंतरबार भक्तों ने जो कार सेवा की कि विजय में ना पांच अगस्त 2020 को अयोग्या में राम जनंभूमि का सिलान्यास और सुहारंब प्रहान अंत्री मोधी जी के करकमरों से होना इस बात को साविप करता है कि राम जनंभूमि के लिए चला हुआ आंदोलन एक सकारत्मत आंदोलन था और वहां आंदोलन कार सेवकों और राम भक्तों का आंदोलन कहीं भी नकारत्मत नहीं था उस आंदोरन का दिरोब करने वाले लोग नाकारत मुझ सोचते थे और इसलिए उस आंदोरन को बदनाम करते थे और जब हरे एक छेत्र में भेड हो चुके हैं अब फिर वही राग अलापने का कारे करते हैं अफ्तीर पहले राम को मानते नहीं थे अब कहने लगा है राम को सब करें सब्गुति हमेशा उन लोगों को बनी रहे और भारत के लिए उत्तर प्रदेश के बारे में इस प्रकार की सकारतम सोच के साथ आगे बढ़ सकें लेकिन इक पाकत थी इस पाकत ने इतने बड़े सांस्प्रतिक आंदोरन को आगे बढ़ाया और आज मिल्यादा प्रशुता प्रदान सीर राम की के पासे अयोध्या में भब मंदिर मिर्मान का कारिफ योध्रस्तर पर आगे बढ़ साथ दिखाई देगा है